कि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बैंक का बरोदा के मुवाइल बैंकिंग बी ओबी वर्ड अप्लिकेशन में राइस्टेशन करना सिखेंगे इसके लिए सबसे पहले हम अपने मुवाइल में गूगल प्लेइस्टोर को ओपन कर लेंगे और प्लेइस्टोर के सर्च बार में टाइप करेंगे बी ओबी वर्ड देखिए बी ओबी वर्ड लेकर सर्च कर देंगे तो यहां पहले नमबर पे बी ओबी वर्ड अप्लिकेशन आ जाएगा इसका लोगो इस तरह का दिखाई देगा मैंने इस अप्लिकेशन को अपने कि जब आप पहली बार बी ओबी वर्ड अप्लिकेशन को ओपन करेंगे तो यह आप से कुछ पर्मिशन माएगा इसको अलाव कर देना है तो सबसे पहले नमर पे हमें यहाँ पर लेंग्वेश स्रेट करना है अब चीजबी भासा में बी ओबी वर्ड अप्लिकेशन का यूज करना चाहते हैं उस भासा को यहाँ से स्रेट कर लीजे मैं इंग्लिस को रने देता हूँ उसके बाद यहाँ नीचे लिखा है प्रोसी से बैंक का बढ़ोदा में एक डीचर से विएकाउंट ओपन कर सकते हैं लेकिन यह दिया आपका पॉलेस से बैंक का बढ़ोदा में खाता है तो यहाँ लिखा है और लेडी यह कस्टमर लॉग इन्टू बी ओबी वर्ड इसमें क्लिक करना है फिर से यहाँ पे परमिसन मांग रहा है इसको हमें अलाव कर देना है अब यहाँ लिखा है अलाव बी ओबी वर्ड सेंड ए एसमेंस यानि हमारे बैंक में रैइस्टर मॉइल नमर से हमारे बैंक में फेरिफिकेशन के लिए एक एसमेंस सेंड गया जाएगा इसे हमें अला सेलेक्टेड है अब यहां नीचे लिखा है इसके क्लिक कर देना है अब देखिए यहां ऊपर लिखा है एक हमारे से हमारे बैंक में विडिफिकेशन के लिए एक एस में सेंड किया जा रहा है अब देखिए यहां लिखा आ गया time out फिसरी सेंड करके देखते हैं क्या होता है कि यहां पर हमारा मवाइल नमर सो हो रहा है चलिए करफार पर क्लिक करते हैं हमारी मोइल नमर पर एक otp गया है वह बोड़ आटोमेटिक यहां पर फिल हो गया है नीचे लिखा है फेरिफाई इस पर क्लिक कर देंगे यहां उपर लिखा है रेजिस्टर फार मोबाइल बैंकिंग और यहां नीचे लिखा है आई एकसेप टर्मस और कंडिशन एज चौकोर बाक्स है इसमें हमें चेक मार्क कर देना है उसके बाद प्रोसी की यहां पर डाल देना है और नीचे में हमारे स कार्ड का वैसी डालना है अब देखीए मैंने यहांपर बैक का पर्वदा है-च Mickey ुडारल दिया और अपने कारणट का लाश्ट का छेयां यहांपर कर दिया यह है हमारे सबसे नीचे लिखा है सब्मीट हम सब्मीट पर क्लिक कर देंगे जैसे हम सब्मीट क्लिक करेंगे तो हम मुवाइल के स्किन पे एक मैसेज होगा रीष्टेशन सकस्फूल यानि हमने यहाँ पर वी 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 वर्ड अप्लिकेशन में सब्सक्राइबर पर यह सब्सक्राइबर और बाकी है और वह स्टेप क्या है कि हमारे बैंक में जो की send किया गया है यानि M-pin उसे हमें यहां पर डाल देना है कि एक्टिवेशन की डालने के बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे आप यहां पर हमें चार आंकों का टांजेक्शन पीन बनाना है और एंजी टांजेक्शन पीन रहेगा वह M-pin से अलग होना चाहिए और सेम इसी transition pin को re-inter to confirm इसमें भी डाल देना है उसके बाद next पर click कर देंगे तो देखिए हमने यहाँ पर transition pin बना लिया है अब इसके बाद हमें चार रंगों का login pin बनाना है हमारे मॉइल पर जो चार रंगों का M पिन आया था उसको हमें यहाँ पर नहीं डालना है यहाँ पर कुछ और डालना है हमने जो उपर में login pin set किया है सेम इसी login pin को यहाँ नीचे में डाल देना है उसके बाद submit पर click कर देंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा गया congratulations और नीचे में account holder का नाम सोव रहा है you have successfully set your transaction and login pin you are ready to enter B.O.B. world यानि हमने यहाँ पर B.O.B. world application में successfully registration कर लिया है तथा उसमें login करने के लिए login pin तथा transaction pin दोनों बना लिया है अब चलिए login पर हम click करते हैं तो जैसा कि आप दसकते हैं मैं यहाँ पर B.O.B. world application में login वाले page पर आ गया हूँ यह है account holder का नाम अब यहाँ पर हमें चार अंकों का login pin डालना है और यह login pin जो हमने last बनाया था उसी login pin को यहाँ पर डाल देंगे तो जैसा कि आप दसकते हैं मैं यहाँ पर B.O.B. world application में login हो चुका हूँ यहाँ पर हमारा account number सो हो रहा है नीचे है available balance इस आंक पर किलिक करके हम अपना available balance चेक कर सकते हैं तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी B.O.B. world application में registration करके transaction pin तथा login pin बना सकते हैं तो यह वीडियो कैसा लगा comment box में comment करके जरूर बताईएगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें हमारे चनल पर पहली बारा है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर पेस्ट कर दें तो मिलते हैं इसी पर आके एक और ग्यान वाली